अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहरुख और ये है Redmi K20 Pro और इसमें आना स्टार्ट हो चुका है एक नया Update जो कि है MIUI 12.5 का। रुकिए दोस्तों, अगर आप लोग अभी अपडेटर में जाकर के चेक कर रहे हैं तो मत कीजिए, क्योंकि यह Update ग्लोबल में नहीं आया है, सिर्फ और सिर्फ China Rom में अभी Update मिल रहा है और वो भी दोस्तों अल्फा टेस्टर लोगों को मिल रहा है। ये Beta Rom में भी अभी पब्लिक नहीं किया गया है। तो इसे कैसे फ्लैश करना है, तो आप इसका रोम को डाउनलोड करके TWRP रिकवरी से फ्लैश कर सकते हो अगर आपको इस्तेमाल करना है, अगर आपको टेस्ट करना है। वरना दोस्तों हल्की फुल्की अनस्टेबल रोम आपको मिल सकती है, क्योंकि ये नाइटली रोम है दोस्तों, एक्सपेरिमेंटल रोम है। तो अगर आपको फ्लैशिंग ट्यूटोरियल जानना है तो मैं बता दूंगा कि किस तरह से फ्लैश करना है। लेकिन दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि इसमें हमें क्या कुछ नया नया Update मिल रहा है MIUI 12.5 में। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 20 बारह पच्चीस का ये रोम है, यानी कि 25 दिसंबर 2020 का ये रोम है। एंड ये जो रोम है गाइज एंड्रॉयड 11 पे आता है। जी हाँ गाइज, ये काफ़ी ज़बरदस्त बात है कि Redmi K20 Pro Android 11 पे Update हो चुका है। एंड साथ ही साथ जो एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच टेबल है वो 1 दिसंबर 2020 का हो चुका है, तो बिल्कुल ही नया ही Update हो चुका है। अब एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं जब भी आप लोगों को Update की वीडियो देता हूं MIUI 11, MIUI 10, MIUI 12, तो ऐसे में गाइज मैं क्या करता हूं कि हमेशा एक ही वीडियो में हर चीज़ को खिचड़ी करके बता देता हूं। उसी में गाइज कैमरा के बारे में, उसी में साउंड के बारे में, उसी में विजुअल चेंजेस के बारे में, उसी में यूआई के बारे में, हर चीज़ दोस्तों एक ही में बता देता हूँ। 20-25 मिनट की वीडियो हो जाती है। आज मैं कोशिश करूंगा कि छोटे छोटे पार्ट्स में वीडियो बनाऊं एंड अलग अलग तरीके से मैं आपको बताऊं कि कौन सी चीज़ों में कौन सा नया आया है। तो इस वीडियो में बेसिकली दोस्तों हम लोग बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ उन चेंजेस के बारे में जो सिस्टम में हुआ है। तो कैमरा, साउंड डिजाइन के बारे में आपको अगली वीडियो में जो है मिल जाएगी। तो चलिए गाइस बात करते हैं कि इसमें क्या कुछ नया है। तो सबसे पहले अगर आप पावर बटन का देखेंगे तो ये जो है विजुअली चेंज हो गया। तो कुछ इस तरह का आपको पावर बटन मिलता है एंड आप इसे नीचे की ओर करके रिबूट कर सकते हैं, ऊपर की ओर करके पावर ऑफ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त लगता है देखने में। तो कहूँगा कि जी हाँ, काफ़ी कूल सा पावर बटन मिला है। उसके बाद जो वॉल्यूम रॉकर्स है वो भी चेंज कर दिया गया है। तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह के बटन आपको मिल रहा था, कुछ इस तरह का एनिमेशन मिल जाता है। एंड यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये 3 पेज पूरा का पूरा बड़ा सा खुल जाएगा। एक चीज़ इशू इसका यह है दोस्तों कि साइलेंट मोड में इसमें टाइमर अभी नहीं आता, तो पता नहीं ये बग है या फिर उन्होंने फीचर को ही हटा लिया है, बट साइलेंट मोड में आपको टाइमर नहीं मिलता है। डीएनडी मोड में आपको टाइमर अभी मिल जा रहा है, तो हो सकता है कि ये एक बग ही होगा। उसके बाद दोस्तों कुछ और विजुअल चेंजेस यहाँ पे हुए हैं, लेकिन उसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूँ सिस्टम में क्या चेंजेस हुए। तो जो सिस्टम में चेंज हुआ है गाइस वो ये है कि बहुत सारे एप्लीकेशन को डी ब्लोट कर दिया गया। डी ब्लोट कहने का मतलब ये है दोस्तों कि सिस्टम से हटा दिया गया है। जैसे कि वेदर एप्लीकेशन देखेंगे, गेम्स एप्लीकेशन देखेंगे, कैलकुलेटर देखेंगे, सबको सिस्टम से हटा दिया गया। तो जैसे ही मैं दोस्तों जाऊँगा सेटिंग्स में, उसके बाद जाऊँगा ऐप्स में एंड यहाँ पर जाऊँगा दोस्तों मैनेज ऐप्स में एंड यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे सॉर्ट बाय इंस्टॉलेशन टाइम, तो आप देखेंगे कि ये जितने भी सुपर वॉलपेपर है इनमें से कोई भी सिस्टम एप्लीकेशन नहीं है, सबको आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों Mi रोमिंग, गेम्स एप्लीकेशन, ये सबको आप अनइंस्टॉल कर सकते हो।
क्लीनर भी एप्लीकेशन को या scanner application, M I mover, compass, notes, ये सब के सब दोस्तों डी ब्लोट हो चुके हैं, सब के सब सिस्टम से हट चुके हैं। सबको चाहो तो आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। और उसके बाद जो आपके पास एप्लीकेशन बचेगा वो तीन चार ही पाँच ही एप्लीकेशन बचेगा जो कि आप यूज़ कर पाओगे। देख सकते हो दोस्तों वेदर एप्लीकेशन भी इन्होंने हटा लिया है सिस्टम से, तो आप बहुत सारे एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर सकते हो, मेल एप्लीकेशन भी अनइंस्टॉल कर सकते हो, स्क्रीन रिकॉर्डर भी अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो इन सब की वजह से ये जो सिस्टम है काफ़ी हल्का हो जाता है एंड उसके बाद काफ़ी कम एप्लीकेशन बचते हैं सिस्टम में, जिसकी वजह से MIUI अब काफ़ी हद तक अच्छा परफॉर्म करना शुरू कर चुका है। एक और चीज़ मुझे अच्छी ये लगी दोस्तों कि बहुत सारी चीज़ें डाउनलोड करने के बाद आई, जैसे कि सुपर वॉलपेपर हमें डाउनलोड करना था तब आया दोस्तों। कैमरा के मोड में अगर हमें जाना था दोस्तों, यहाँ पे नाइट मोड चाहिए था, व्लॉग मोड चाहिए था, डॉक्यूमेंट मोड चाहिए था, ये सब कुछ दोस्तों डाउनलोड करने के बाद आया। Stickers, clone mode, A I watermark, जब तक आप इसे डाउनलोड नहीं करते तो ये कैमरा में नहीं आता। बट कैमरा के चेंजेस के बारे में हम लोग बाद में बातें करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ये बहुत ही ज़्यादा हल्का यूआई इन्होंने यहाँ पे कर दिया, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा ये विजुअल चेंजेस देख करके, ये सिस्टम का यूआई चेंजेस देख करके। उसके बाद दोस्तों कुछ और चीज़ें हैं जो कि नई नई आई हैं, जैसे कि हम लोग चलेंगे यहाँ पे कनेक्शन एंड शेयरिंग में, तो यहाँ पे MIUI प्लस बीटा नाम कर दिया गया। तो ये जो स्क्रीन कॉम्बो का फीचर था उसका नाम बदल करके MIUI प्लस बीटा कर दिया गया है, क्योंकि अब ये लोग ग्लोबल लॉन्च की तैयारी में हैं। एंड एक और अच्छी बात यह है दोस्तों कि अब इसमें ऑटोमेटिकली कनेक्शन का फीचर डाल दिया गया। तो अगर आप किसी पीसी से कनेक्ट रहते हैं एंड उसमें वाईफाई कनेक्टेड है, आपके फ़ोन में वाईफाई कनेक्टेड है, तो अगर आपने कभी स्क्रीन कॉम्बो को इनेबल किया होगा उसमें, तो ऑटोमेटिकली फिर से उसमें शो होने लगेगा, जिसकी वजह से आप ईजिली कनेक्ट कर पाएंगे अपने इस स्क्रीन कॉम्बो को। एंड इस स्क्रीन कॉम्बो की मदद से आप बहुत सारे काम कर सकते हैं, अपने पीसी में अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं, जिसका हमने ट्यूटोरियल भी दिया था। तो अगर आपने नहीं देखा तो देख लीजिए, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। उसके बाद जो Mi शेयर का एप्लीकेशन है गाइस, वो बहुत सारे डिवाइसेस के साथ काम करेगा। Meizu, OnePlus, Black Shark, Oppo, Realme सब कुछ दोस्तों यहाँ पे ऐड कर दिया गया है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। एक और चीज़ अच्छी आई है कि आपको क्रोम बुक के साथ यहाँ पे कनेक्ट करने का ऑप्शन दिया गया है, तब आपका फ़ोन क्रोम बुक के साथ भी कनेक्ट हो सकता है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ आपको यहाँ पे दी गई है दोस्तों। उसके अलावा चलिए हम लोग चलते हैं नीचे यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर में आपको नया वाला कंट्रोल सेंटर का डिज़ाइन वही मिल रहा था जो कि पुराना था, एंड यहाँ पे स्मार्ट होम का भी ऑप्शन मिल रहा था। तो अगर आप यहाँ से स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्मार्ट लाइट ग्रुप्स मेरे नजर आएंगे, जहाँ से मैं ऑन ऑफ कर सकता हूँ अपने टॉर्च को। तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती है, टॉर्च को नहीं दोस्तों, एलईडी लाइट को। स्टेटस बार में जाऊँगा तो वही सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, कोई कुछ नया ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलता है। एंड यहाँ पे मिलता है कि आपको लॉक स्क्रीन पर क्या क्या स्वाइप होना चाहिए, क्या नोटिफिकेशन सेट स्वाइप होना चाहिए, कंट्रोल सेंटर स्वाइप होना चाहिए नहीं होना चाहिए, तो ये सब कुछ ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है दोस्तों। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। उसके अलावा अगर हम लोग जाएंगे होम स्क्रीन में, तो यहाँ पे एक नया ऑप्शन मिलता है अरेंज आइटम्स इन रिसेंट, जिसमें आप रिसेंट बार को चेंज कर सकते हो। तो अगर आप क्लिक एंड होल्ड करेंगे तो ये दोस्तों कुछ इस तरह का आता है रिसेंट। आप चाहो तो इसे MIUI 10 की तरह भी कर सकते हो, जो कि दोस्तों कुछ इस तरह का देखने में लगेगा। तो ये आपके ऊपर है कि आपको किस तरह से रखना है, तो इसमें कोई भी इशू नहीं है दोस्तों। उसके अलावा आपको यहाँ पे प्राइवेसी प्रोटेक्शन में बहुत सारे यूआई चेंजेस किए गए हैं, जिसके वजह से प्राइवेसी प्रोटेक्शन काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन हो गया है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ से सारे के सारे एप्लीकेशन का बिहेवियर देख सकते हो टाइमलाइन में कि कौन सा एप्लीकेशन ने क्या काम किया है किस वक्त। उसके अलावा आप यहाँ से चूज़ भी कर सकते हो कि कौन सा आप कौन सा परमिशन किस एप्लीकेशन ने मांगा है। और अगर आप प्रोटेक्शन में जाओगे दोस्तों तो इसमें बहुत सारी नई नई चीज़ें लाई गई है, जैसे कि नेटवर्क इंटरसेप्शन लाया गया है जिससे आपका बचेगा, आपका जो लोकेशन वगैरह शेयर नहीं होगा किसी भी चीज़ के साथ। प्राइवेसी मास्क लाया गया है जिससे आप अपने लोकेशन की एक्यूरेसी को घटा सकते हो, जिससे अगर कोई एप्लीकेशन आपको ट्रैक करने की कोशिश कर रहा है तो कम एक्यूरेसी में ट्रैक करेगा, यानी कि आपका एग्जैक्ट लोकेशन ट्रैक नहीं होगा और आपका वर्चुअल आईडी भी आ जाएगा, जिसकी वजह से कि दोस्तों वो आपको अच्छे से ट्रैक नहीं कर पाएगा। प्राइवेट स्पेस का ऑप्शन मिल रहा था जिसमें आप अपने फोटोज़, वीडियोज़ या फाइल्स को जो है प्राइवेटली एकदम से स्टोर रख सकते हो अपने स्क्रीन लॉक के साथ में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है और पूरा का पूरा इनक्रिप्टेड है। उसके अलावा जो भी पुराने ऑप्शन मिलते थे जैसे कि एप्लीकेशन लॉक करने का ऑप्शन, यहाँ पे दोस्तों पासवर्ड मैनेजर का ऑप्शन मिलता है जिसमें आप अपने पासवर्ड वगैरह का सेव कर सकते हो, सिंक कर सकते हो। सिक्योर कीबोर्ड का ऑप्शन मिलता है जिसमें रैंडमाइज हो जाएगा। मान लीजिए आप लॉक स्क्रीन खोल रहे हो, उस पर लॉक लगाए हुए हो, तो गाइज ये जो पिन नजर आएगा दोस्तों वो आपको रैंडमाइज नजर आएगा, ताकि दूर से अगर कोई देख रहा हो तो वो आपको पहचान ना पाए कि आपने कौन सा नंबर टाइप किया अपने फ़ोन को खोलने के लिए। हाइड ऐप्स का भी ऑप्शन मिल रहा था, सेकंड स्पेस वगैरह, ऑडियो लैब्स का तो ऑप्शन मिल ही जाता है, तो ये सब तो आपको पता ही होगा। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि इन्होंने काफ़ी जगह से सर्टिफिकेशन वगैरह लिया हुआ है, जैसे कि B S I, trust, D J C P, T U V Rheinland, जिसकी वजह से इनकी प्राइवेसी परमिशन भी बहुत ही अच्छी हो जाती है दोस्तों। उसके अलावा यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे प्राइवेसी में तो यहाँ पे एक प्रोटेक्ट क्लिपबोर्ड का भी ऑप्शन आता है। तो कोई एप्लीकेशन आपका यूज़ करता है, जैसे गूगल कीबोर्ड, जैसे गूगल गूगल कीबोर्ड दोस्तों यूज़ करता है आपका क्लिपबोर्ड, जिसमें आप किसी भी टेक्स्ट को कॉपी करते हैं तो वो हिस्ट्री में सेव रहता है, तो वो भी आप इससे प्रोटेक्ट कर सकते हैं कि वो लोग कीबोर्ड को सिंक कर पाए या नहीं कर पाए, क्लिपबोर्ड को सिंक कर पाए या नहीं कर पाए। यहाँ पे डिटेक्ट प्राइवेसी रिस्क भी मिल जाता है, जिससे आप चूज़ कर सेलेक्ट कर सकते हो, मतलब दोस्तों चेक कर सकते हो कि आपके कोई प्राइवेसी परमिशन है नहीं, एंड आप उसे यहीं से फिक्स वगैरह जो है कर सकते हो। तो प्राइवेसी के लिए बहुत सारे ऑप्शन नए नए लाए गए हैं, मतलब ज़बरदस्त कर दिया गया है प्राइवेसी को। बैटरी का यूआई भी चेंज कर दिया गया, तो अगर आप जाएंगे बैटरी में तो आप यहाँ पे देखेंगे कि कुछ इस तरह का यूआई जो है देखने में लगता है, जो कि काफ़ी कमाल का है। एक ही पेज में आपको सारे के सारी चीज़ें नजर आती है, एप्लीकेशन नीचे के साइड में, ऊपर के साइड में आपको ग्राफ वगैरह, एंड यहाँ पे बैटरी सेवर और अल्ट्रा बैटरी सेवर मिल जाता है। इधर स्लाइड करेंगे तो बैटरी भी ऑप्शन मिल जाता है, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है दोस्तों। और सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों कि आप क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हो कि कितने देर से कितने तक में आपने जो है क्या काम किया। और अगर आपको यहाँ पे किसी भी पॉइंट को पकड़ के खींचोगे तो कितना भी दूर का आप सेट करके आप देख सकते हो दोस्तों कि आपको जो है उतने देर में आपने क्या क्या किया है, उसके हिसाब से ये जो एप्लीकेशन है वो भी दोस्तों यहाँ पर सेट हो जाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छा जो है अच्छे से काम करता है, तो जो कि मैं कहूँगा कि जी हाँ काफ़ी सही इन्होंने बैटरी सेवर यहाँ पे आ, बैटरी यूआई जो है इन्होंने यहाँ पे दिया है दोस्तों। उसके अलावा ऐप्स में आपको ज़्यादा कुछ नया नहीं मिलता है, वही सारी चीज़ें हैं जो कि आपको पहले मिलती थी। एडिशनल सेटिंग्स में अगर आप जाओगे तो बटन एंड शॉर्टकट में आपको पार्शियल स्क्रीनशॉट का भी ऑप्शन अब आपको मिल जाता है, तो प्रेस एंड होल्ड किए रहेंगे तीन फिंगर, तो यहाँ से पार्शियल स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जिसमें आप किसी भी तरह का शेप में दोस्तों आप स्क्रीनशॉट लेकर के उसे सेव कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसके अलावा भी कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कि बटन एंड शॉर्टकट में मिल जाता है, बट China Rom के लिए ज़्यादा है तो इसलिए ज़्यादा बात नहीं करेंगे। ब्यूटीफाई फॉर वीडियो कॉल मिल जाता है, तो अगर आप वीचैट वीचैट एप्लीकेशन यूज़ करते हो तो उसमें आप ब्यूटीफाई का इनेबल कर सकते हो। तो हो सकता है कि ये कुछ और वीडियो कॉल्स में भी काम करे आने वाले कुछ दिनों में, लेकिन अभी तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों वीचैट में अभी फिलहाल ये काम कर रहा है। उसके अलावा दोस्तों जो भी चीज़ें हैं सब आपको पहले मिल जाती थी।
अगर यहाँ पे जाएंगे स्क्रीन टाइम में तो वही MIUI का स्क्रीन टाइम मिल रहा था, जिसमें ज़्यादा कुछ नया नहीं है, लेकिन ये स्क्रीन टाइम अभी तक ग्लोबल में देखने को नहीं मिला है। ये लोग गूगल का स्क्रीन टाइम पकड़ा देते हैं। एंड फाइनली आपको स्पेशल Features में आपको गेम टर्बो मिलता है। ये जो गेम टर्बो है गाइस, इसे काफ़ी ज़्यादा चेंज कर दिया गया है। तो ये जो गेम टर्बो है, यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं गाइस कि इसका नाम तो गेम स्पेस कर दिया गया है, लेकिन इसमें आपको वॉइस चेंजर वगैरह भी लाया गया है। तो वो अभी पता नहीं चला क्योंकि मेरे फ़ोन में अभी कोई गेम नहीं है, बट हो सकता है कि मैं बाद में आपको शो कर दूँ। यहाँ पे आपको फ्लोटिंग विंडोज़ मोड भी मिल रहा था, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छा है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। वीडियो टूल बॉक्स का ऑप्शन मिल रहा था, तो अगर आप कोई भी वीडियो वगैरह देख रहे हो दोस्तों, मान लीजिए मैं अपना कोई भी एप्लीकेशन खोलूँ, मान लीजिए मैं गैलरी खोलूँ, तो यहाँ से मैं अपना वीडियो टूल बॉक्स खोल सकता हूँ और इसे मैं चूज़ कर सकता हूँ कि इसका कलर क्या होना चाहिए। तो इस तरह से guys black and white mode में भी किसी एक इंडिविजुअल एप्लीकेशन को देख सकता हूँ, जो कि काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों। उसके अलावा kid, kid space, MIUI lab, light mode, ये सब तो दोस्तों मिल ही जाता है, तो इसमें कोई भी इशू नहीं है। एंड ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। एक बहुत बड़ी सिस्टम चेंज ये हुई है दोस्तों कि गूगल एप्लीकेशंस को इसमें इंटीग्रेट कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, आप यकीन कर सकते हैं कि China Rom में गूगल के सर्विसेज मिल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे अगर आप जाएंगे सेटिंग्स में, उसके बाद जाएंगे यहाँ पे ऐप्स में, मैनेज ऐप्स में, तो आप देखेंगे यहाँ पे गूगल सर्च करते हैं कि आपको जो है गूगल के कुछ एप्लीकेशन नजर आएंगे, जैसे गूगल कॉन्टैक्ट सिंक। लेकिन आपको लगेगा कि सिर्फ एक ही तो है, ऐसा नहीं है दोस्तों। अगर आप सिस्टम ऐप्स को फाइंड करेंगे शो ऑल रिजल्ट में जा करके, यहाँ पे सारे के सारे गूगल एप्लीकेशन नजर आ जाएंगे, जैसे Google Play services, Play services updater, Google contact sync, Google one time initialization. तो ये सब कुछ आपको मिल जाता है दोस्तों, जो कि मैं कहूँगा एक बहुत ही कमाल का बात है दोस्तों। और अगर आपको इसमें गूगल प्ले स्टोर यूज़ करना है तो सिंपली दोस्तों, सिंपली आपको सिर्फ इंस्टॉल करना है गूगल प्ले स्टोर और यूज़ हो जाएगा। कैसे? तो आपको बस इनके गेट ऐप्स एप्लीकेशन में जाना है, यहाँ पे आपको बस गूगल सर्च करना है एंड गूगल सर्च करने के बाद दोस्तों आपको वो गूगल प्ले स्टोर दे देंगे। तो G double O G L E हम लोग गूगल सर्च करेंगे एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा गूगल प्ले स्टोर एंड इसे जैसे ही इंस्टॉल करेंगे दोस्तों Update का ऑप्शन आएगा एंड उसके बाद गूगल प्ले स्टोर आ जाएगा और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो सिंपली दोस्तों एक क्लिक में आप गूगल प्ले स्टोर इंस्टॉल कर पा रहे हो China Rom में, ये कमाल की बात है। ये मुझे लगा कि जी हाँ ये चीज़ होना चाहिए था एंड पता नहीं चाइना में किस तरह से ये लोग गूगल को यूज़ कर रहे हैं। गूगल तो वहाँ पे बैन है, बट फिर भी गाइस गूगल के सर्विसेज बैन है बेसिकली, लेकिन हाँ फिर भी ये लोग सर्विसेज दे रहे हैं तो ये अलग बात है। देख सकते हो दोस्तों प्ले स्टोर आ गया एंड ओपन करने के बाद हम लोग साइन इन कर सकते हैं, गूगल प्ले स्टोर को यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त बात है। इसके अलावा कुछ और चेंजेस आए हैं लेकिन जिनके बारे में हम लोग धीरे धीरे करके बात करेंगे। ऐप वॉल्ट में आपको वही चीज़ें मिल जाती है दोस्तों, बिल्कुल ही इस तरह का ऐप वॉल्ट आपको मिल जाता है जो कि अच्छा है दोस्तों, अच्छा लगता है। यहाँ से स्मार्ट होम देख सकते हो, यहाँ से अपना मेमोरी क्लीन कर सकते हो, यहाँ से आप अपना जो है आ, कितना फिट रहे हो ये सब देख सकते हो। एंड ये जो एप्लीकेशन है गाइस Mi हेल्थ, इसमें बहुत सारी नई नई चीज़ें आई हैं जैसे कि steps calculation, sleep tracker, weight and sleep tracker में आपको स्नोरिंग ट्रैकर भी आता है गाइस, यानी कि आप खराटे वगैरह लेते हो या रात में बोलते हो तो ऑटोमेटिक ऑडियो रिकॉर्ड करने लगेगा। Stand up tracker, blood pressure और हार्ट रेट मिल जाता है। ये जो हार्ट रेट है गाइस वो आपके कैमरा से कर सकता है दोस्तों, फ्लैश की मदद से आपका हार्ट रेट वगैरह ट्रैक कर सकता है। वर्कआउट मोड मिल जाता है। इसमें मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी ये लगी दोस्तों कि वर्कआउट में आपको मिलता है एक्सरसाइज मोड, यानी कि आपको बताया कि आपको कौन सा एक्सरसाइज करना चाहिए। तो फर्स्ट डे मान लीजिए दोस्तों आप ये वाली एक्सरसाइज करेंगे तो किस तरह से करेंगे, यहाँ पे पूरा विजुअल रिप्रेजेंटेशन आपको देगा। आप यहाँ से डाउनलोड करके इसके एक्सरसाइज वगैरह भी देख सकते हो और आप इसे फॉलो करके आप फिट होने के लिए रेडी रह सकते हो। तो ये बहुत ही अच्छा है कि फ्री में आपको बहुत सारे लेसन्स मिल रहे हैं दोस्तों, जिससे आप सीख करके वर्कआउट वगैरह जो है यहाँ पे कर सकते हो। तो this is a good thing दोस्तों। तो यहाँ पे हेल्थ एप्लीकेशन भी बहुत ही ज़बरदस्त हो गया है। एंड ओवरऑल दोस्तों ये जो पूरा का पूरा रोम है बहुत ज़बरदस्त हो गया है। एक और सिस्टम यूआई चेंज ये है दोस्तों कि अगर आप किसी भी एप्लीकेशन को आप प्रेस एंड होल्ड करते हो तो उस पर आपको इस तरह का टच ऑप्शंस नजर आएंगे, चाहे वो मैसेज का एप्लीकेशन हो, चाहे वो ब्राउजर हो दोस्तों, या फिर चाहे वो दोस्तों ये कैमरा हो। तो इसमें भी आपको चारों ऑप्शंस नजर आएंगे, जैसे कि documents, pro mode, video mode, selfie mode. तो यहाँ से आप डायरेक्टली जो है किसी में भी जा सकते हो, जैसे कि डॉक्यूमेंट स्कैनिंग वगैरह। तो ये ऑप्शंस आपको यहाँ पे जो है मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। सिक्योरिटी एप्लीकेशन में जाएगा तो इसका एनिमेशन में भी कुछ कुछ चेंजेस यहाँ पे किए गए हैं, जैसे कि अगर आप क्लीनर देखोगे तो इसका जो एनिमेशन है वो थोड़ा सा अलग हो गया है। एंड उसके अलावा दोस्तों आप कुछ और एप्लीकेशन में जाओगे, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे सिक्योरिटी स्कैन, तो इसमें भी आपको अलग अलग डिजाइन जो है यहाँ पे दे दिए गए। तो जी हाँ, डिजाइन में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस यहाँ पे किया गया है। एंड यूटिलिटीज़ में वही सारे एप्लीकेशन मिल जाते हैं जो कि आपको पहले मिलता था, तो इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है दोस्तों, ये काफ़ी अच्छी चीज़ आपको यहाँ पे दी गई है। सो ओवरऑल काफ़ी अच्छा Update है एंड काफ़ी सही Update है दोस्तों। एंड चलिए अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि इसके कैमरा में, या फिर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में बात करते हैं कि इसका साउंड डिज़ाइन में क्या कुछ नया है, बिकॉज साउंड डिज़ाइन में दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें जो है वो चेंज की गई है। तो ओवरऑल रहने देते हैं इस वीडियो में इतना ही। एंड जाते जाते मैं आपको बता दूं कि China Rom में ऐसा फीचर मिलता है कि आप स्कैनर एप्लीकेशन से अपना होमवर्क बनवा सकते हो। ये आप अपना होमवर्क को स्कैन करो अपनी कॉपी पे एंड ये आपको आंसर दे देगा। दूसरी चीज़ आप ट्रांसलेट भी कर सकते हो। सो ये बहुत ही सही चीज़ है China Rom का ये पूरा का पूरा एप्लीकेशन। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जानते हैं sound design and visual changes क्या क्या हुए। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।